च्छे माँ गुजर चुके हैं इस वाकिये को और मेरे बच्ची ने क्या भीगा रहा है उस बच्ची नोद इस गली के अलवा की से को परचानता भी नहीं है अल्ला का सरा में बैठी हूं अल्ला का रास्ता देखा है जारे लेतैं चेजए कोड़ पर जजस ने थिल्या कर नोज ютьएकिआ है बड़ा स्वाल है पूरी कॉम पर जहांपे हमने लेंए माजी में के जह रहा काज्मी काके सो गया निमरा काज्मी का केस हो गया बहुत जाधा हाइलेट किया अब जो इतना जिया के पास दिया चार दिन के एक दिन की जाने के बाद के डियस पी नहीं है दूसरे दिन किया तो डियस भी पोड गया वाता थखावा ओड के चला गया बिस्मिल्ल्य रिमान रहीम, स्लामु आलेकूम वाइस ओफ निशन के साथ, मैं हूँ महामजेरा नाज़ीन, एक और 14 साल की बच्ची लापता है और ये वाकिया कुछ दिन या कुछ महीने पहले का नहीं, 6 महीने पहले का वाकिया है सिम्रन नामी 14 साला बच्ची अपने घर से मदर से जाती है और वहां से लापता हो जाती है 6 माँ गुज़र चुके हैं इस वाकिया को इस केस में कोई खासी तफ्तीश पुलिस के तरफ से नहीं हुई है बच्ची का आज भी कुछ पता नहीं है कि बच्ची कहां पर है बच्ची के वालदेन और बच्ची के जो फैमली है वो इस बात से काफी परिशान है बहुत डिप्रेशन में हैं ये लोग पुलिस की तरफ से भी कोई खासी तफ्तीश नहीं की जा रही कोई एजनसी कोई इदारा इस वाके को रिपोर्ट करने नहीं आया छे महीने गुजर गए इस वाके को 14 साल की बच्ची है और इसका कुछ नहीं पता ये एक बहुत बड़ा सवाल है पुरी कौम पर जहां पर हमने देखा माजी में के जहरा काजमी का केस हो गया निम्रा काजमी का केस हो गया वो बहुत जादा हाइलाइट किये गए क्योंकि उनके फैमिली इस स्ट्रॉंग थी अगर किसी के फैमिली स्ट्रॉंग नहीं है तो इसका मतलब यह नहीं कि उनके बेटी के हाले से कोई तफ्तीश नहीं होती ये पुलिस की इस कौम की इस हुकूमत की जिम्मेदारी है कि अगर किसी के भी घर से बच्ची लापता होती है तो वो उसको बाजियाब करवा करना है अपनी तरफ से तफ्तीश पूरी करें ये वाकिया किस तरह से हुआ बच्ची किस तरह से अपने घर से लापता हुई और उसके बाद इन छे महीनों में पुलिस की तरफ से क्या तफ्तीश होई है ये जानते हैं इनकी वालदा से स्वाम अलेकुम अलेकिम सलाम बताईएगा कि आपकी जो बेटी थी वो किस तरह से घर से गाया वोई क्या ये वाकिया हुआ है मेरे बेटी दो टाइम के मदरेसा पढ़ती है और मदरेसा भी हमारे महली के अंदर है खलीलिया मदरेसा में पढ़ती है मैं इस सुबह गई आड़ बज़े, एक बारा बज़े घर पर आई फिर खानावना खाके एक बज़े यहां से घर से गई मदरेसा चार बज़े नहीं पहुची जब साड़े चार बज़े में मदरेसा गई मैंने जाके देखा मदरेसा का चुट्टी हो गई फिर बच्चों से पूछा बही बेरी बेटी घर नहीं पोची तो उनने बोला चुट्टी का टाइम तो उर निकल गी फिर में महले में आई अपने जो रिष्टारे उनकी घरों में तलाश करना शुरू की वे जो दोस्ते सहली है उनसे मालूमात की तो कैर हमने तो इसमें को द करने के बड़ कर दो की का नहीं हैं रात की बारा बजह हम थाने में जा या फ़िपोर्ट लिखा रिप mist अनने बैगा मंहें थार तर्फास लिखो पुलीश बोला उन्हें क्ला ने खाएम आप आफका ri अने काट मेरे बच्ची लापग यून्नेसे पेले मेरे घरमें दकायती हुई है, हमारे कुछ पैसेों का लेन दिन था, वो भी मोहले के है, जो हमने उस बंदा को बंद कर आया, एक बंदा उसमें से पिछाने गिया इस उतना में, तो लड़का जैसे छुटके राया था जेल से, उसने बोला मैडम तुम्हें खून का आसु रुलाना है, और कोई अता पता मादरस आया ना मुहले में आया ना किसी सा पूछ गाच की, कुछ भी नहीं उन्होंने पुरा महना थाने ओट लगाते गए उन्होंने केस कर दिया, पिर दुबारा में अभी हाई कोट में केस की, और जिनको पर शक है, उनको बोला भाई उन बंदा सा पूछ जानता भी नहीं है, पिर मालूमत करते गरते अब जाए एक लड़की का नाम आया, उसमें अश्रा नाम है, मतरसा का कोणे में रहते है, अब उन पता चलाई यह लड़की जो है लड़कों से सेट्टिंग करा आगे लड़के उनकों को इलाका से बहान निकालता है लड़की हमारे पास ने, मैं क्यों करूंगी यह फलाना डिमकाना, उसका बाप कर रहा है, मेरे पास यह फलाना बंदा है, तुम जो उकाड सकते हैं, उकाड लो, मेरे क्या बिगाड होगी, मेरे बच्चे को क्या बिगाड होगी, कुछ भी नहीं कर सकते, मेरे पास फलाना बंदा है, आपकी बेटी की उमर क्या थी? चोदासल की बच्ची है पुलिस इस सारे मामले को कि तरह देख रही है और चटा महा आप कह रही है चटा महीला चल रहा है पुलिस के चरफ से कोई भी कारवाई नहीं की गई अब है कोड से जो ना? जैज ने उडर दिया और नहां ऑसर अफसर का नाम नहीं बता लिए उनको भी दिया यह दूसरा मही नहीं, ख underm हो रह है वह भी अब तक नहीं है कोई कारवाई करने के लिए कि बच्ची का पुलिस अगर से हो न को सारे सिस्टम्हीं से होगा दुआ जारा को लेकर उसने कहां कहां उनकी माप अपने तलाश नहीं कि अगर मेरे बच्ची के लिए भी कोई एक पुलिस अला भी थोड़ा सा भी सकती कर ले लाका में आके तो मेरे बच्ची परा मत हो जाए यह यह लाका वाले ही भूले हो ले पूछे मेरे हल क्या है रहनत की बात है नाजरीन के छे महीने हो गए और पुलिस की तरफ से कोई कारवाई नहीं की गई इविन के इनको जिन लोगों पर शक है उनसे भी पूस गश्ट नहीं की गई कोई इनक्वाईरी नहीं की गई सवाले से इस वाकिये को अगर हम लोग देखें तो उसमें सरा सर जो गलती नजर आती वो पुलिस की है क्योंकि जब माबाब अपने मूँ से वो बंदे जो लोग जिनका नाम बताया जा रहे हैं जिनके बारे में बता रहे हैं जिन पर शक्त जाहिर कर रहे हैं तो इस पुलिस को अपनी तरफ से पूरी कोशिश करने चाहिए जरूरी नहीं है कि अगर आप गरीब हो या अमीर हो से फरक नहीं पड़ता बच्चियां सबकी होती हैं अगर घर से कोई भी बच्ची गायाब हो रही है तो ये पुलिस का फर्ज है कि वो अपने फराइस प्रॉपर तरीके से अंजाम दे किसी केस को लाइट और किसी केस को जो है वो हाई प्रोफाइल केस ना समझे ये बताएए कि आप पुलिस से मुस्तकिल तावण में है पुलिस अभी कोई तावण में नहीं है हमारे साथ कि अमने लेंजर वाले को हाइव कोट में केस किया.. वह उकिल ने लेंजर वाले को पाकिश बनाया.. पतानी किस इसको पाकी बनाया.. पर्सू पेशी था तीन तरीक को कोट पे गई.. उन्होंने और टाइम मंगा मुझए.. मैंने थाहें ठाइम भिए गुझ ओवा होगा, पहले छेह मेना गुझ गुजा गुझ गुझ गुज गुझ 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 लागा डहें, भिच्छी को तलश कर रहें, तो मिलेगा धां हुझ जातों में हो जाते हुआएं। प्रफुरी आपके निकालना है, निकालना तो पुलीस वाला है ना, डेंजर वाला है, यह लोग निकाल सकता है, हम तो कहा कहा जा कि नहीं देखा, जह तक हमें थोड़ा इन्फोमिश मिला आए, वो लोग जा के उनका थोड़ा थोड़ा पैशेर दे तब भी काम आगो सकते है वक्त क्या था जिस वक्त बच्ची अखवा हुई थी? किस तरफ गया यह नहीं देखा, कि मेरे कस्टमर के तरफ तुरी तेखूँ कि मेरे और भी कस्टमर था, अब उस भी कुछ बोल मी नहीं नहीं सेकते, वो दुकान दारे, इलाका मकीनों ने किसी तरह के कोई अक्टिवटी नहीं देखी बच्ची को किसी को ले जाते हुए न किसी तरह हमारी सामने खेले और उस फिल वगरता दे पुलिस ने आपकी मोबाल का CDR चेक किया है, उनको सारे नंबर दिया, उन्होंने चेक किया कि नहीं किया यह यह नहीं बता है। अब आप पुलिस से रापते में हैं, इस पूरे वाकिए के तने दिनों बादश हैं रापते में हैं? अभी जो पुरे भागी में जो किते हिरे this case छोसे डिया दिया बन्दा घर में बैठ के फोन तो कर ले, बमता कोई बात हो जा वे तो है, आने आकर मिलो उन से नहीं है तो और ये हमकोई उनका चुटी होता है पांच दिन उनके टाइम और पांच दिन कोई सा दिन बैठा है कौई नी बैठा ये भी नी बता अच्छा मुझे बता है, बच्ची के गवाह होने के बाद आपको किसी भी किसें के कुई कौई मौसूल हुई है, जिसमे आपको कोई दमकिया दी गई हूँ यह कोई नव नबर से आपको कुछ अजीब किसम की कौई आई है। लेकिन पहुजा तो बात नहीं करती है। तो ही चीछ करना college में पुलिस विसे घाँ से भी क्योंत से लेखारelle हैं। ज että में onसे किसी भी कुहाम करें। सो जबाने के बाद बहां नोगा करें। जो बंदा जमानत पर जो बंदा उनकों अमान आड़ निदाल सकते हैं. और जुछ लड़की का अब जिकर करें हैं, उससे कोई बात करी है? यह लड़की अब निकला है, एक दो माईन हो इस बात का, तो हम खुद अपनी तरफ से पहले तक्कियात करते हैं, कोई बेगोना लोग जो ना, मैंने चाहती है किसी को तकलीफ दूँ पहले हम खुद गई, मैंने खुद जा के बात की, यह लड़की मान नहीं रहे हैं, फिर हमारे मुहले से कुछ बज़गों बेजा, उनसे भी नहीं हुआ, पिर अगे जाना है, जब मुहले का नहीं सुन रह मेरे बच्ची से मतलब है, मेरे बच्ची मुझे मुझे मिल जाए, मैरे किसी से दुष्मनी एक हुदा की कसम, मेरे बच्ची अभी आ जाए, मैं कुरान पर हात रख के गहती, कुरान को अपनी सीने से लगा की, किसी कसत में कोई दुष्मनी नहीं लेना चाहती, मेरे कि अप्रास करब में भी गई वहाँ पर भी जाके हमने धंगर लगाई वहाँ पर भी जाके हमने जल्सा रख रिया उसमें भी कोई रिजेट नहीं आया पंदर आख बारों है दी अलग कहीं न कहीं से तो रफ्ता हो जाए फेस्बुक में तशेरा मेरे बच्छी के तस्वीर ट सेरा की वाकियात होते हैं उसको इस नदर से देखते हैं कि बच्छी अगर 14 साल की थी या उससे बड़ी थी तो बच्छी जादातर केसिस में ये देखा गया और लोगों का मानना भी यही है कि बच्छी अपने मर्दी से घर से गई होगी तो आप माँ हैं जाहरे आप एक छ जाल में फसा के लेकर गया और लड़की से दोस्ती है किसी लड़कों का चक्कर नहीं है अगर इस तरह का चकर होते हमने अपनी बच्छों को बड़े से लेके सारे बच्छों को बोला है मैंने बटा तुम लोगों ने जहां पर भी शादी करना है ना अपनी मर्जी से करो किस्ते लेने में खुद जाओंगी क्यों रहना तुम लोगों ने वो पुराना जमाना के माबब नहीं है वो जो अपनी मर्जी से कर रहे और बच्छे लोग सारे जिंदी की बुगतते रहे तुम लोग अगर किसी भंगी के साथ खूश रहना है तो खूश रहो हमें क्या है हमने अपने जिम्मेदारी पूरा करना है लेकिन मेरे बच्छी के इस तरह कोई चक्कर नहीं था चले मेरे बच्छी अगर किसी भी कर लिया तो कम सको एक फोन कर बता दे एक मैसिज कर दे अम्मी मैं शादी कर लिया आप उझे ढूंडों ने इतना भी कर दे ये भी बड़े मेहरबानी मैं चाहती हूं मेरे बच्छी जहां पर भी है इसने शादी कर लिया एक जिसकी पास भी है मेरे से दुश्मनी है मुझे उठा कर ले जो मुझे आकर मार दो लेकिन मेरे बच्छी को खुता कर बस्ते असाद कर दो अगर किसी ने पिसकी सथ शादी करा लिया या कर करते हूं कि जरूरी नहीं है कि बड़े घर की या पावरफिल फैमली की जो बेटियां होती है उनका ही साथ दिया जाए जैसे जहरा काजमी का केस देखा हमने माजी में तो पूरा कौम पूरी कौम पूरा मुल्क हर कोई उस बच्ची के साथ खड़ा हो गया उसके माबाप के स सब्सक्राइटी है तो ये फर्क करना छोड़ दें और पिछले छे महीने से बच्ची गयाब है और किसी तरह के कोई सबसे बड़ा सवाल या निशान जो है वो ये है कि छे महीने गुजर गए और कोई पूछने वाला नहीं है कि वो बच्ची इस वक्त कहां पर है जिन्दा है कि नहीं किसी को इस बाग की खबर नहीं है मैं ये इस प्लैटफॉर्म से वाइस ओफनेशन के प्लैटफॉर्म से तब को ये बोलना चाहती हूं कि अगर बच्ची अपनी मर्जी से भी गई है तो एटलीस माबाप को इन्फॉर्म कर दें ताकि वो सकून की सांस ले सकें और रातों की नीदे उनकी हराम ना हूँ कि आप इस वक्षाला दे सकते हैं मदर की कि किस कदर तकलीव से वो गुजर रही है और जहां तक बाते पुलिस की तो पुलिस से भी दर्खास करूंगी कि अपनी जो ड्यूटी है अपने फराइश जो है वो अन्जाम दे तरीके से मुतालिका हुकूमत से उन तमाम इदारों से जो इस चीज़ को देखते हैं जो इस चीज़ को हैंडिल करते हैं इस केस पर नज़र डाले और इस बच्ची को जितनी जल्दी हो सके बाज़े आप करवाएं